नमस्कार, आज हम 6 दिसंबर 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड सॉइल डे की थीम क्या है, और इसका सही आंसर है option A, keep soil alive, protect soil biodiversity. ये वर्ल्ड सॉइल डे की थीम है। वर्ल्ड सॉइल डे जो कि हम 5 दिसंबर को हर साल मनाते हैं, और इस बार की थीम है keep soil alive, protect soil biodiversity. Food and agriculture organisation का हेडक्वार्टर रोम इटली में है। हम कुछ बात कर लेते हैं कुछ ऑर्गेनाइजेशंस की, ठीक है। अगर इनके हेड की बात करें तो क्यू डोंगू, क्योंकि अभी कई सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, ठीक है, बैंक्स वगैरह के, एनटीपीसी, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको काम आएगी। Food and agriculture organisation found हुआ था 1945 में। इसी के साथ international union of soil science president हैं टकाशी कोसाकी, जो कि जापान के हैं। इसका हेडक्वार्टर जो है वह वियना ऑस्ट्रिया में है, और international union of soil science found हुआ था 1924 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरसीबो दूसरा सबसे बड़ा एकल डिश रेडियो टेलीस्कोप निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? ये बोल रहा है कि जो आरसीबो जो है वह second largest single dish radio telescope है, मतलब आरसीबो एक टेलीस्कोप है। यह कहाँ पर है ये टेलीस्कोप? ये प्यूर्टो रिको में है, जो कि यूएसए में आता है, ठीक है। यूएसए जिसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, करेंसी जो है वह डॉलर है। आज हम यूएसए के थोड़े से जो वहाँ पे फेमस जो माउंटेन्स हैं, जो रेंजेस हैं, उसके बारे में देख लेते हैं बहुत जल्दी से। यहाँ पे रेंज है अलास्का रेंज। अलास्का जो पर्वतीय क्षेत्र का विस्तार यूएसए के अलास्का राज्य में पाया जाता है। यह एक वलित पर्वत है जिसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट मैकेनले है। सेकंड की बात करेंगे ब्रुक्स रेंज। यह नॉर्थ अलास्का में ब्यूफोर्ट सी के तट पर स्थित एक वलित पर्वत है जो वेस्ट में बेरिंग की खाड़ी गल्फ ऑफ बेरिंग से लेकर ईस्ट में कनाडा की सीमा तक फैला हुआ है। इसकी सबसे ऊंची चोटी है चैम्बरलिन। यहाँ शीतकाल में बर्फ़ पर खेलों का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट रेंज है कॉस्ट रेंज। यह थर्ड युग में निर्मित एक वलित पर्वत है जो पैसिफिक ओशियन के कोस्ट पर समांतर फैला हुआ है। इसकी अगर विस्तार की बात करें तो यह नॉर्थ में अलास्का प्रोविनेंस से लेकर कनाडा के यूकान प्रोविंस तथा ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में तथा उसके अलावा यूएसए के वॉशिंगटन, ओरेगन एवं कैलिफोर्निया प्रोविनेंस में स्थित है। इसकी जो प्रमुख चोटियां जो है, पीक जो है वह माउंट लॉगन, माउंट वेडिंगटन तथा माउंट ओलंपिस है। इसमें जो माउंट लोगन जो है वह कनाडा की सबसे ऊंची चोटी है होने के साथ साथ नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट रेंज है फोर्थ कास्केड रेंज। यह यूएसए के वेस्ट कोस्ट रीजन में स्थित एक वलित पर्वत है, जिसका विस्तार यूएसए के वॉशिंगटन, ओरेगॉन एवं कैलिफोर्निया प्रोविनेंस में है। इसकी जो प्रमुख चोटी है कैस्केड रेंज की, वह माउंट रेनियर, माउंट हुड और माउंट सास्टा है। फिफ्थ, शेरिया नवाडा रेंज। अगर हम शेरिया नवाडा रेंज की बात करें तो यह यूएसए के कैलिफोर्निया स्टेट में फैला हुआ एक अवरोधक पर्वत है, जिसकी सबसे ऊंची चोटी शेरा नवाडा रेंज की सबसे ऊंची चोटी है माउंट विटनी, जो यूएसए के मुख्य भूमि की सबसे ऊंची चोटी तथा यूएसए की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। इस पर्वत के ढलानों पर अवस्थित घने जंगलों में रेड इंडियन नामक जनजाति का वास पाया जाता है। मतलब वो लोग रहते हैं सेरा नेवाडा रेंज की, वहाँ पे जो जंगल्स हैं वहाँ पर रेड इंडियन ट्राइबल्स रहते हैं। नेक्स्ट, सेरा मैड्रे। यह वलित पर्वत का विस्तार मैक्सिको में दो शाखाओं के रूप में जाना जाता है। जो शेरा मैड्रे जो है वह दो ब्रांचेस में है मैक्सिको के, एक है शेरा मैड्रे ऑक्सीडेंटल, एक है Sierra Madre Oriental. Next range है रॉकी माउंटेन। यह वेस्ट कार्डिलेरा का सबसे ईस्ट में स्थित एक नवीन वलित पर्वत है, जिसका विस्तार नॉर्थ में कनाडा से प्रारंभ होकर साउथ में यूएसए के गल्फ ऑफ मैक्सिको के कोस्ट तक है। रॉकी पर्वत को ही अलास्का में ब्रुक्स रेंज कहते हैं। माउंट एल्बर्ट रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, जो यूएसए के कोलोराडो प्रांत में स्थित है। नेक्स्ट रेंज है एपलाचियन माउंटेन। यह उत्तरी अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका का प्राचीन वलित अवशिष्ट पर्वत है, जिसका विस्तार यूएसए के साथ साथ कनाडा में भी पाया जाता है। हम बात कर रहे हैं एपलाचियन माउंटेन की। कनाडा के न्यू फाउंडलैंड आइलैंड पर इसे लॉन्ग रेंज के नाम से जाना जाता है। इसकी सबसे ऊंची चोटी एपलाचियन माउंटेन की माउंट मिशेल है, जो यूएसए के नॉर्थ कैरोलिना प्रोविनेंस में स्थित है। नेक्स्ट रेंज है मैकांजी माउंटेन। यह रॉकी पर्वत से निकली हुई पर्वत श्रृंखला है, जिसका विस्तार कनाडा के युकान प्रांत एवं नॉर्थ वेस्ट प्रोविनेंस में है। ये कनाडा, ये सॉरी, ये हमारे नॉर्थ अमेरिका की कुछ प्रमुख पर्वत देखे। अब हम बात करेंगे Puerto Rico massive Arecibo telescope के बारे में। ये फेमस है अपने स्टेलर कंट्रीब्यूशन, क्योंकि एस्ट्रोनॉमी में इसने काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है। यह second largest single dish radio telescope है वर्ल्ड का। ये बनाया गया था 1963 में। यह यूएस नेशनल साइंस फाउंडेशन के द्वारा यह टेलीस्कोप बनाया गया था। ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रडार है। साइंटिस्ट ने इसकी मदद से ऑब्जर्व किया था प्लेनेट को, एस्ट्रॉयड को, आयनोस्फीयर को, ठीक है। और इसने कई सारी डिस्कवरी भी की है।
जैसे कि इसने गैलेक्सी के बारे में बताया, फर्स्ट एक्सोप्लैनेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी और फर्स्ट मिली सेकेंड पल्सर के बारे में भी इसी टेलीस्कोप से ही हेल्प मिली है। 1967 में ही अरिसीबो जो है उसने डिस्कवर किया था कि जो प्लैनेट मरकरी है वह रोटेट करती है 59 डेज़ में। उससे पहले हम मानते थे कि मरकरी को रोटेट करने में 88 डेज़ लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसजेंडर बच्चों की देखभाल और सुरक्षा के लिए भारत का पहला घर जल्द ही किस शहर में स्थापित किया जाएगा? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, बेंगलुरु में स्टार्ट किया जा रहा है बच्चों के लिए, ट्रांसजेंडर बच्चों के लिए एक घर, ठीक है, जो कि पहला घर होगा। इंडिया का फर्स्ट होम जो है ट्रांसजेंडर चिल्ड्रंस के लिए, जहाँ पर उनकी केयर होगी, प्रोटेक्शन होगी, यह जल्द ही बेंगलुरु में स्टैब्लिश किया जाएगा। दो गवर्नमेंट के द्वारा दो इस तरह के घर बनाए जा रहे हैं, क्योंकि जो ट्रांसजेंडर बच्चे होते हैं वह और बच्चों के साथ अगर रहते हैं तो उन्हें अनकंफर्टेबल फील होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पैसिक्स अभ्यास भारतीय नौसेना और किस देश द्वारा आयोजित किया गया है? और इसका सही आंसर है <coughs> सॉरी, इंडिया और रशिया दोनों के द्वारा यह एक्सरसाइज कंडक्ट की गई। मैप में आप लोकेशन देख सकते हैं, रशिया जो कि दो कॉन्टिनेंट में आता है, यूरोप और एशिया, ठीक है। रशिया को हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, पुरानी वीडियोस में एक बार देख लेना। रशिया की कैपिटल है मॉस्को, प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन और करेंसी यहाँ की रशियन रूबल है। पैसेक्स जो है वह कंडक्ट की जाती है इंडियन नेवी और रशियन नेवी, यह नेवी की एक एक्सरसाइज है, ठीक है। इंडियन नेवी और रशियन नेवी जिन जो कि ईस्टर्न इंडियन ओशियन रीजन में इन्होंने यह एक्सरसाइज कंडक्ट की। रशिया के बारे में कुछ रिवीजन, अटल इनोवेशन मिशन और उन्होंने रशिया के एक रशिया की जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ मिलकर AIM series innovation programme start किया है। नेक्स्ट है, रशिया ने पीस डील साइन करवाई है अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में। नेक्स्ट पॉइंट है, रशिया जो है उसने होस्ट किया BRICS science innovation technology summit 2020 में। रशिया ने Zircon hypersonic cruise missile Arctic में टेस्ट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने यूके में एक प्रतिष्ठित इतिहास साहित्यिक पुरस्कार जीता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, अनीता आनंद। इन्होंने जीता है प्रेस्टिजियस हिस्टोग्राफी अवार्ड यूके में। ये आप देख सकते हैं अनीता आनंद, ये इनकी किताब है, ठीक है। मल अब हम अनीता आनंद जिनकी बुक जो है वह 1919 पे जो 1919 में जो अमृतसर के जलियांवाले बाग में नरसंहार के पीड़ित युवा उधम सिंह की कहानी पर इनकी बुक है और इस बुक के लिए इन्हें पेन हेसल टिल्टमैन पुरस्कार इन्होंने जीता है। इनकी जो बुक है उसका नाम है the patient assassin a true teller of massacre revenge and the Raj, ठीक है। यह ये जो पुरस्कार है यह हर साल वास्तविक जो रियल घटनाओं, खासतौर पर इतिहास से जुड़े जितने भी तथ्यों के आधार पर लिखी पुस्तकों को दिया जाता है यह अवार्ड, जिसका नाम है Pen Hassel Tintman prize. Next question है, हाल ही में पर्यावरण मंत्रालय ने अनुमान लगाया है कि भारत में 2050 तक मलयान जॉइंट गिलहरी, जिसका साइंटिफिक नेम है रुतुफा बाइकलर, का कितना प्रतिशत घट सकता है? और इसका सही आंसर है 90% तक मलयान जॉइंट गिलहरी का जो पॉपुलेशन है वह इतने परसेंट तक गिर सकती है। अगर हम बात करें तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के तहत आती है, उन्होंने प्रोजेक्ट किया है कि मलयालम जंट स्क्वायरल का जो नंबर है वह 90% तक डिक्रीज हो जाएगा 2050 तक। अगर हम मलयान गाइंट स्क्वायरल की बात करें तो यह वर्ल्ड की लार्जेस्ट स्क्वायरल है, ठीक है। यह आईयूसीएन की लिस्ट में 2016 के अकॉर्डिंग नियर थ्रेटन्ड है। यह करंटली पाई जाती है वेस्ट बंगाल, सिक्किम, मतलब अगर हम इंडिया के स्टेट की बात करें तो वेस्ट बंगाल, सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड। अगर हम वर्ल्ड में बात करें तो यह southern China, Thailand, Laos, Vietnam, Burma, Malayalam peninsula, Sumatra और जावा, इन इन कंट्रीज़ में यह पाई जाती है, ठीक है। ये ज़्यादातर जो है वह एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट में, ठीक है। और प्लेन अगर हिल एलिवेशन की बात करें तो 50 मीटर से लेकर पचास पंद्रह सौ मीटर अबव सी लेवल तक यह पाई जाती है। और इंडिया में तो तीनों तरह की स्क्वायरल पाई जाती है, मलयान के अलावा अदर टू जो है इंडियन जंट स्क्वायरल, इसके साथ ग्रिजल्ड जंट स्क्वायरल जो कि इंडियन पेनिसुला में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका द्वारा किड ऑफ द ईयर पुरस्कार के पहले संस्करण के विजेता कौन है? और इसका सही आंसर है गीतांजलि राव, ठीक है। यह फर्स्ट एडिशन जो निकाला गया है टाइम मैगजीन के द्वारा किड ऑफ द ईयर की विनर है। Gitanjali Rao become first ever Times kid of the year, ठीक है। ये गीतांजलि राव जो है वह फर्स्ट पहली बार time of the kid of the year, actually जो Indian American young scientist and inventor Gitanjali Rao जो कि kid of the year iconic Time magazine की जो है वह उसके रूप में यह चुनी गई हैं। यह पहली बार है जब टाइम मैगजीन ने लॉन्च किया है kid of the year award. यह पंद्रह साल की हैं गीतांजलि राव, इन्हें चूज़ किया गया है पाँच हज़ार नॉमिनीज के बीच में जो इनका एस्टोनिश वर्क था उसको लेकर, ठीक है। इनका जो वर्क था उसके बारे में थोड़ा जानते हैं। इनका जो वर्क था वह था जो कंटामिनेटेड वाटर होता है ड्रिंकिंग, जैसे कंटामिनेटेड दूषित पेयजल और साइबर बुलिंग के क्षेत्र में टेक्नोलॉजी के बेहतरीन इस्तेमाल के लिए इन्हें यह जो इनका जो नाम दिया गया है, ठीक है। और पानी में इनका जो मेन काम था वो ये था कि पानी में सीसा का पता लगाने वाले एक पोर्टेबल डिवाइस विकसित किया है। ठीक है, जो पानी में जो सीसा की मात्रा कितनी है, सीसे की मात्रा, इसको पता लगाने के लिए इनके द्वारा एक पोर्टेबल डिवाइस विकसित की है। पानी के भीतर दूषित पदार्थ जो कंटामिनेटेड थिंग्स होती हैं, ठीक है, दूषित पदार्थों का पता लगाकर उनके परिणामों को मोबाइल फ़ोन पर भेजा जा सके। मोबाइल की तरह दिखने वाली जो डिवाइस इन्होंने विकसित की है उसका नाम इन्होंने टैथिस रखा है। डिवाइस को पानी में सिर्फ कुछ सेकंड तक डालने के बाद पता चल जाता है कि पानी में शीशे की मात्रा कितनी है। तो यही इनका मतलब कंट्रीब्यूशन था कि इन्होंने दूषित पेयजल और साइबर बुलिंग के क्षेत्र में टेक्नोलॉजी के बेहतरीन इस्तेमाल के लिए दिया गया है टाइम मैगजीन में इनका नाम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 ग्लोबल टीचर प्राइज़ का विजेता कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रंजीत सिंह दिसाले, इन्हें मिला है ग्लोबल टीचर प्राइज़। ठीक है, Ranjit Disale become first Indian, ये पहले इंडियन है जिन्होंने 2020 में ग्लोबल टीचर प्राइज़ जीता है, क्योंकि जो इनका कंट्रीब्यूशन था उसके लिए इन्हें यह अवार्ड मिला है। इन्होंने गर्ल्स की एजुकेशन को बहुत ही ज़्यादा प्रमोट किया। ये जो टीचर हैं यह महाराष्ट्र के सोलापुर डिस्ट्रिक्ट में एक गांव है परितावेड़ी, ठीक है, परितावेड़ी विलेज में इनका जो एक स्कूल है, ठीक है, प्राइमरी स्कूल है गवर्नमेंट का, वहाँ पर इन्होंने गर्ल्स के एजुकेशन को, ठीक है, और क्यूआर कोड को इन्होंने टेक्स्ट बुक में लेकर आए हैं। जो प्राइमरी लेवल की जो बुक्स हैं, ठीक है, प्राइमरी क्लास की, उसमें इन्होंने क्यूआर कोड रखा है, जिससे ऑडियो पोइम्स, मतलब पोइम्स जो है वहाँ पे क्यूआर कोड चलाओ तो पोइम्स सुनने लग जाएंगी, वीडियो के लेक्चर्स हैं, स्टोरी और असाइनमेंट्स वगैरह हैं, ठीक है। और इसी के साथ इन्होंने गर्ल्स को भी बहुत ज़्यादा प्रमोट किया कि आप ना मतलब पढ़ाई करिए, जो लड़कियां जिनकी जल्दी शादी हो जाती है उनको भी प्रमोट करना कि आप स्कूल आइए और हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस गर्ल्स की। ये जो अवार्ड है वह यूनेस्को के साथ पार्टनरशिप में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस किस दिन मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है ये, सॉरी, इसका सही आंसर है पाँच दिसंबर को यह दिन मनाया जाता है, इंटरनेशनल वॉलेंटियर डे। ठीक है, और इस बार की थीम है together we can through volunteer. International volunteer day पे 2020 में एक कैंपेन भी चलाया गया है, ठीक है, together we can through volunteer. ठीक है, कैंपेन का नाम है together we can through volunteer और हर साल इंटरनेशनल वॉलेंटियर डे पाँच दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। महात्मा गांधी का एक कोट भी है कि the best way to find yourself is to lose yourself in the service of other. अगर अपने आप को पहचानना चाहते हो तो अपने आप को दूसरों के काम के प्रति, सर्विस के प्रति समर्पित कर दो, तो आप अच्छे से अपने आप को जान जाओगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the current policy repo rate. ठीक है, रेपो दर क्या है? अभी हाल ही में मॉनेटरी पॉलिसी निकली है 4 दिसंबर को, तो उसमें ये पूछा गया है कि रेपो रेट क्या रखा है, तो रेपो रेट चेंज नहीं किया है, वो 4% ही है, पहले भी 4% था। इसी के साथ अगर हम बात करें एमएसएफ की मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो है वह भी अनचेंज है, 4.2%, रेपो रेट 4%, रिवर, रिवर्स रेपो रेट भी चेंज नहीं किया, वह 3.35% है। आप सभी से कल क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने डमरू इंस्पायर्ड लैटिस विकसित किया है जो चुपके पनडुब्बियों और उच्च गति वाली गाड़ियों में आवेदन पाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, आईआईटी कानपुर के द्वारा एक डिवाइस बनाई गई है जो कि जिसका स्ट्रक्चर डमरू की तरह है, ठीक है, और यह मदद करेगा जो स्टेल्थ सबमरीन और हाई स्पीड ट्रेन्स हैं जैसे बुलेट्स वगैरह, ठीक है, उनसे जो भी स्पीड्स वगैरह उसको मेजर करना और उनकी जो मतलब उच्च गति मतलब उनको विकसित करना और उनके चुपके से वह पनडुब्बी और उच्च गति वाली गाड़ियों में आवेदन पाता है। इंडिया की जो रैंक है वो 8 है। नेक्स्ट जो है ये पुणे है, ये भी गलत है, ठीक है। निसार्ग जो ग्राम है वह पुणे में। नेक्स्ट ठीक है, मणिपुर का जो नोंगपोक जो है वह पुलिस स्टेशन है जो कि बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेशन मतलब स्टेशन है। और लखनऊ ने स्टार्ट किया है म्यूनसिपल बॉन्ड बीएससी पर अमृत स्कीम के बाद। तो फर्स्ट सेकंड गलत है, थर्ड फोर्थ ठीक है। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ बौद्धिक संपदा सहयोग पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए कि इंडिया ने किसके साथ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कॉर्पोरेशन पर एग्रीमेंट साइन किए हैं। पहला क्वेश्चन है 5 दिसंबर का, एसबीआई ने टॉप किया है फॉर्च्यून 500 लिस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 4 दिसंबर को नेवी डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्ट पार्क क्या ये जयपुर में मनाया जा रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 9th international sand art festival क्या उड़ीसा ने होस्ट किया? आप इसके आंसर ट्रू एंड फॉल्स की फॉर्म में कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.